हालो गाईज, कैसे आप सभी लोग हो, तो आप सभी को मैं स्वागत करता हूँ, अपने इस चैनल पर, वीडि इंस्टिटूट पर, तो जैसा कि मैंने, अभी अभी आप लोगों को लेक्चर वान, फैटी असीट सिंथेसिस पर डाला था, आप लोगों देखा होगा, समझा हो चले स्टार्ट करते हैं, तो पहला कोशन हमारे यह है, कि which of the following is not true about fatty acid synthesis, इसमें से कौन साय स्टेट्मेंट, fatty acid synthesis के लिए सही नहीं है, पहला, co-factors NADPS चाहिए, सही है, मैं आपको लिखा चुका हूँ, कि fatty acid क्या synthesis जब करते हैं, तो क्या-क्या, requirement होनी चाहिए, requirement NADPS सही है, सही है, यह cytosol में होता है, ठीक है, और यह आपका plant cell का जो chloroplast वहाँ भी होता है, ठीक है, उसके अलाबा, आगे बढ़ा जाए, precursor to carbon unit, यह भी सही है, दो carbon unit का जो precursor होता है, दो carbon unit का, वो भी सही है, C2 होता है, यहां लिखाया carrier, carnotine carrier, जो गलत है, क्योंकि आपको पता है, यहां carrier होता है, ACP, that is, acyl carrier proteins होता है, ठीक है, acyl carrier protein होता है, आंसर क्या होगा, D answer होगा, यही options गलत है, ठीक है, समझ गए आप लोग, चलते आगे बढ़ते हैं, question number 2 देखिए, इसमें कहता है, कौन सा options, beta oxidation of fatty acid, containing even number of carbons, उसके लिए सही, नहीं है, not true, अब चलते देखते हैं, आप लोगों प्रहाद चुका हूँ, beta oxidation of even carbon number, in product style को यह होता है, सही है, co-factor NAD plus भी होता है, और FAD होता है, दोनों होता है, यह भी सही है, mitochondria के matrix मताइबी सही है, decrease during star, जब आदमी भूखा होता है, उसमें इसका, संख्या, इसका जो concentration में घट जाता है, यह गलत है, ठीक है, तो option C, wrong है, आप options eliminate करके भी सवाल को बना सकते थे, ठीक है, चली आगे बढ़ते हैं, question में 3 देखिए, यह question आपके CSIR 2018 में पूछा था, questions क्या है, कि column 1 में coenzyme दिया हुआ है, column 2 में इस coenzyme का chemical group जो यह transfer करता हुआ दिया हुआ है, ठीक है, मतब सम coenzymes that serve as transient carriers of a specific chemical groups, तो coenzyme left side में दिया हुआ है, left column में दिया है, right column में दिया है, a specific group जिसको वह particular coenzyme carry करता है, चली दखता है, coenzyme एक यगर बात करें, coenzyme में, आप आपको पता है न, कि यह coenzyme fatty acid oxidation में participate करता है, जहाँ पर यह acyl group को यह carry करता है, a2 होगा, देखो कहाँ a2 है, a1 गलत, a3 गलत, a1 फ्रोग दो, कितना हस्वाद सेट करता है, a2 होगा, बाकी option अपने आप बार होगा, देख लो क्या होगा, b का इसने one the electron donation होता है, किसको fad काता है short में, paradoxal phosphate c, c का इसने 4 दिया है, amino group को carry करता है paradoxal phosphate, और nicotinamide adenine dinucleotide, यह का करता है, hydride ion को carry करता है, याद रखिये है, यह hydride ion को carry करता है, nad, ठीक है, कोई दिकत नहीं है, कोई समस्चा नहीं, समझ मागिया वक, इसका जवाब होगा, answer 2 होगा, ठीक है, चलिए आगे बरते हैं, यह सवाल देखें, क्या पूछा है, सवाल दिया है, कि fatty acid synthesis of multi enzyme complex सही है, statement में दिया हुआ है, it catalyzes the synthesis of long chain fatty acid, यह भी सही है, but its structure differs in various organisms, बहुत सारे organism में इसका structure differ करता है, जैसी कि मैं प्रहाद चुका हूँ आपको अपने lectures में, जैसे कि east cell ले लो, plant cell ले लो, ठीक है, bacteria ले लो, ठीक है, mammals ले लो, इन सभी में इस enzyme के structure deeper करता है, तो इसी respect में कुछ statement proposed किये गये है, fatty acid synthesis के structure को define करने के लिए किस में है, bacteria and plant में, तो bacteria and plant में fatty acid synthesis enzyme होता है, उसके structure के बारे में, चार statement दिया है, अब बताना है, इसमें कौन सा statement सही है, पहला statement में देखिए, there are single enzymatic activity, single enzymatic activity, shown by seven different polypeptide, ऐसा कोई option, ऐसा कोई होता ही नहीं, गलत option से, ठीक है, यह seven है आपका, seven different polypeptides, जिसमें एक ही enzymatic activity है, अगर याद होगा, यह आपका mammals का होगा, यानि vertebrates में होता है, साथ activity एक ही peptide में होता है, यह mammals का है, यह जबाब नहीं होगा, जब A गलत होगया, तो वह कहां-कहां है, A यहां भी था, A यहां भी था, तो one and two तो already मैंने गलत कर दिया, ठीक है, अब बचिक है D या C, चलो सिदे D देखते हैं, there are seven enzymatic activities, shown by seven separate polypeptides, और C में seven enzymatic activities, shown by single polypeptides, यह भी आपका गलत है, C नहीं होगा, अगर आपको याद हो, तो मैंने दिखाया था D option, जिसमें plant और bacteria में total seven separate polypeptides होते हैं, और यह seven separate polypeptides, seven different activity को show करते हैं, option D is the only correct option, इस तरीके के सवाल CSIS set कर रहे हैं, आपको इस तरीके के सवाल बनाना होगा, कोई उपहें नहीं है, आई समझ में इसका answer D, only D option is correct, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल यहाँ है, पांचरा सवाल, कि इसमें से कौन सा statement of combinations correct है, अदर यह भी fatty acid synthesis के लिए दिया बाए, देखिए कौन सा statement सही है, पाला सब्सक्राइब कहता है, all the carbon of fatty acid are derived from melanin-coe only, जो गलत statement है, क्योंकि melanin-coe के अलावा, acetyl-coe भी है, जहां से कुछ carbon आते हैं, option A क्या है, गलत है, तो option A यहाँ है, काट दो, option A यहाँ है, काट दो, always use of elimination method, अब आपको B, C में देखना है, चलो BC पर लेते हैं, B में क्या है, NADPH is required to provide source of hydrogen electrons, सही है, NADPH को use करते हैं, by a synthetic path में B तो 100% सही है, it occurs in cytosol of all organisms, हमने कहा हैं कि सभी organism के cytosol में होता है, नहीं, और plant की बात करो, तो plant के, plant में जो photosynthetic cell that is chloroplast, the chloroplast के stoma में यह होता है, अगर हम ऐसे लिखते है, it occurs in cytosol, it occurs in cytosols of bacteria, mammals, तो भी यह सही होता है, लेकि सभी हमने लिखा सारे organisms, सारे में तो नहीं होता है, plant में photosynthetic cells होता है, जिसमें chloroplast होता है, वहां पर यह होता है, ठीक है, तो option C गलत है, इसलिए option 1 गलत है, तो only option B is correct, तो second option सही है, इस type के सवाल CSIR अपने paper में खास करके section C में, इस type के सवाल A statement बना करके पूछे जाते है, इस type B में भी आ सकता है, कोई ठीकाना नहीं है, इसी तरह IAT jam, gate वाले भी इस सवाल को पूछते हैं, एक ही concept हर जगा apply होता है, इसलिए यह मत समझे कि CSIR कोशन है तो gate में नहीं आएगा, gate में छोटा simple question पूछे है, CSIR में थो tough question पूछ देगा, ठीक है, तो आसा करता हूँ अपने जवाब अपना check कर लिया होगा, किसका कितना सही होगा, ठीक है, तो इसी के साथ lecture समाप्त होता है, आसा करता हूँ, आप सारे questions को बनाए होंगे, enjoy की होंगे, और मेरे गया दिये गया है, explanation भी आपको अच्छा लगा हो, तो वीडियो लाइक कर देना, नए बच्चे चैनल के सबसाइब पर नहीं भूलना, इसको जितना हो सके, नए बच्चे तक spread किया अपने दोस्तों को, अगर आप संतुष्ट है, तो अपने दोस्तों को बताएए मेरे चैनल के बारे में, कि हाँ यहाँ पर भी lectures दिये जाते हैं, एक नए टॉपिक के साथ, किसी नए वक्त पर, बाई, टेक किया रहाएं